हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक बार फिर से m pattern के ऊपर बात करने जा रहे हैं और हमने m pattern के ऊपर कुछ वीडियो पहले भी बात किया था और उसमें हमने इस पैटर्न के बारे में एकदम डिटेल से बात किया था। और इस पैटर्न को हम लोग double top pattern भी बोलते हैं। क्यों double top pattern बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे आपका दो टॉप बनता है। सबसे पहला टॉप आपका यहाँ पे बनता है, दूसरा टॉप आपका यहाँ पे बनता है, इसलिए हम लोग इसको double top pattern के नाम से भी जानते हैं और इसको हम लोग m pattern भी बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे एम शेप का फॉर्मेशन होता है। और इस शेप में जो सबसे क्रूशियल लाइन होता है, ये आपका ये क्रूशियल लाइन होता है जिसको हम लोग नेक लाइन भी बोलते हैं। और हमने लास्ट वीडियो में जो मल्टीपल एग्जांपल देखा था वहां पे क्या हो रहा था, जब भी प्राइस आपका डबल टॉप बना के नीचे साइड की तरफ आ रहा था और इस नेक लाइन को ब्रेक कर रहा था तो प्राइस में हमें जबरदस्त गिरावट देखने को मिल रहा था और यहाँ से हमें लगभग पाँच से दस परसेंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाता था। लेकिन हमें एक एग्जाम्पल ऐसा भी देखा था जहां पे प्राइस आपका नेक लाइन को ब्रेक करता है या फिर नेक लाइन के पास आने के बाद उसी के करीब मूव करने लगता है, ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलता है। और मैंने बोला था कि उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि ये जो m pattern बना था जिसमें हमें गिरावट देखने को नहीं मिला था वो आपका वीक m pattern है। तो इस वीडियो में जो मैं बात करने जा रहा हूं कि आप कैसे जो m pattern बनता है वीक वाला उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं और जो m pattern बनता है स्ट्रॉन्ग वाला उसको आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यानी इस वीडियो में जो हमारा मेन टॉपिक है how to identify weak M pattern and strong M pattern, main topic यही है। तो चलिए इसको हम चार्ट के बेसिस पे वीक और स्ट्रॉन्ग m pattern कैसे आइडेंटिफाई करेंगे उसके ऊपर बात करते हैं। तो इसको जो हम आइडेंटिफाई करेंगे इसके लिए हम एक टेक्निकल इंडिकेटर का इस्तेमाल करने जा रहे हैं और यहाँ पे जो हम टेक्निकल इंडिकेटर इस्तेमाल करने जा रहे हैं उसका नाम है बॉलिंजर बैंड। और आप इसको किसी भी ब्रोकरेज के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आसानी से ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हम Zerodha का काइट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको स्टडीज़ में जाना है। यहाँ पे जब आप स्टडीज़ में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बॉलिंजर बैंड टाइप करना और दिख जाएगा। फिर आप बॉलिंजर बैंड ऐड कर देंगे तो यहाँ पे आपको तीन लाइन दिखेगा। तो यहाँ पे तीन लाइन क्या आता है, सबसे पहले ये आता है आपका लोअर बैंड जिसको हम शॉर्ट में एल बी लिख देते हैं, ये आपका होता है मिड बैंड जिसको हम शॉर्ट में एम बी लिख देते हैं, और ये आपका होता है अपर बैंड जिसको हम शॉर्ट में यू बी लिख देते हैं। तो ये आपका U B, upper band, mid band और लोअर बैंड हो गया। अब इन्हीं तीनों बैंड की मदद से हम आइडेंटिफाई करेंगे जो आपका m pattern बना है वो आपका वीक है या फिर स्ट्रॉन्ग है, कैसे समझते हैं।
तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका हिंदुस्तान यूनिलीवर का चार्ट है, डेली चार्ट है। और मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि यहाँ पे हम डेली चार्ट का इस्तेमाल करेंगे, डेली चार्ट से नीचे नहीं जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर आप नीचे जाओगे तो एक्यूरेसी लेवल आपको कम देखने को मिलेगा, आपको आइडेंटिफाई करने में प्रॉब्लम होगा कि कौन सा वीक m pattern है और कौन सा स्ट्रॉन्ग वाला m pattern है। तो यहाँ पे हमें क्या आइडेंटिफाई करना, सबसे पहले हमें m pattern आइडेंटिफाई करना है। और आप m pattern कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं वो भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में एकदम डिटेल से एक्सप्लेन किया है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके वो वीडियो देख लीजिए, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी वो वीडियो देख सकते हैं। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि सबसे पहले आप m pattern वाला हमारा वो वीडियो जाके जरूर देख लीजिए, क्योंकि वो वीडियो देखने के बाद ही आपको ये समझ में आएगा। हम उसी के बाद यहाँ पे हम आगे कंटिन्यू बढ़ रहे हैं, यहाँ पे हम उतना बेसिक्स पे फोकस नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम ऑलरेडी बेसिक्स को कवर कर चुके हैं। तो यहाँ पे आइडेंटिफाई करने एक छोटा सा तरीका जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हमें सबसे पहले दो टॉप को आइडेंटिफाई करना है। अब आपके सामने यहाँ पे m pattern बना हुआ है। जो लोग प्रीवियस वीडियो देख लिए होंगे वो आसानी से यहाँ पे आइडेंटिफाई कर पा रहे होंगे, जो लोग नहीं देखे होंगे उनको आइडेंटिफाई करने में दिक्कत हो रहा होगा। तो कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, सबसे पहले दो टॉप फाइंड करना है। मैं आपको हिंट के लिए बता दूं, पहला टॉप आपका यहाँ पे है और दूसरा टॉप आपका यहाँ पे फॉर्मेशन किया है। अब तो मैक्सिमम लोग आसानी से यहाँ पे m pattern को फाइंड कर लिए होंगे। चलिए मैं ड्रॉ करके बता देता हूँ। ये हो गया, ये देखिए आपका एम शेप बनाया कि नहीं बनाया, एम शेप बनाया। यहाँ पे दोनों टॉप लगभग एक बराबर ही है, यानी यहाँ पे double top का फॉर्मेशन किया है। अब यहाँ पे हमें क्या देखना, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इसका नेक लाइन। देखिए यहाँ पे आपका नेक लाइन है। अब नेक लाइन को कैंडल ब्रेक करके नीचे गया है। अब यहाँ पे देखिए जो कैंडल नेक लाइन को ब्रेक किया है वही कैंडल लोअर बैंड को भी ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दिया है। तो हमें ये चाहिए कि जो कैंडल आपका नेक लाइन को ब्रेक कर रहा उससे प्रीवियस कैंडल या फिर उसके नेक्स्ट कैंडल, यानी उससे एक कैंडल पीछे या आगे भी अगर लोअर बैंड को ब्रेक कर देता बॉलिंजर बैंड का, तो यहाँ पे जो ये m pattern बना है ये क्या बना है, ये आपका होगा स्ट्रॉन्ग m pattern. और एट द सेम टाइम यहाँ पे हम किस पे देखेंगे, यहाँ पे हम वॉल्यूम पे भी फोकस करेंगे और देख सकते हैं इस लेवल पे आपका यहाँ पे देख सकते हैं निगेटिव वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। तो निगेटिव वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है यानी सेलर्स का कब्जा बढ़ रहा है, सेलर्स का स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रहा है और उसके साथ साथ ये बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड को तोड़ा है और at the same time M pattern या फिर double top pattern के बेसिस पे हमें लोअर साइड की तरफ ब्रेकआउट भी मिला है। तो यहाँ पे मल्टीपल हमें हिंट दे रहा है, मल्टीपल तरीके से मार्केट बता रहा है कि प्राइस यहाँ पे नीचे जाने वाला है, यानी हमें मल्टीपल चेक पॉइंट है, हमने मल्टीपल तरीके से इसको कंफर्म किया है।
तो इसके बाद आप यहाँ पे आसानी से सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे जो हम सेल करेंगे लगभग 2300 करीब सेल करेंगे और पहला टारगेट प्राइस इसके करीब होगा जो कि आसानी से हिट कर दिया। और हम टारगेट स्टॉप लॉस सब के बारे में लास्ट वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया है। तो यहाँ पे आप स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं तो ये आपका प्रॉपर एसएल बनेगा, नहीं तो यहाँ पे कैंडल का साइज बहुत बिग है। अगर कैंडल का साइज बिग रहता है तो हम यहाँ पे भी एसएल रख सकते हैं। तो इन सब का डिटेल आपको प्रीवियस वीडियो में दिख जाएगा, इसलिए मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो उसको एक बार जरूर देख लीजिए। तो ये कौन सा m pattern है? ये आपका स्ट्रॉन्ग वाला m pattern है। तो वीक को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक और हम एग्जाम्पल लेना चाहेंगे स्ट्रॉन्ग m pattern वाला। यहाँ पे हम इंडसइंड बैंक के डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे आपको वही एक्सरसाइज करना है, क्या आइडेंटिफाई करना है आपको, यहाँ पे m pattern आइडेंटिफाई करना है। उसके लिए शॉर्टकट बताया है कि आपको दो टॉप आइडेंटिफाई करना जो कि लगभग एक बराबर हो। तो बता दो, पहला टॉप यहाँ पे, दूसरा टॉप यहाँ पे। अब आप काफ़ी हद तक आइडेंटिफाई कर पा रहे होंगे, सिंपल है, ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। ये आपका m pattern बन गया। अब यहाँ पे हमारा नेक लाइन क्या बना उसी के ऊपर फोकस करेंगे। ये हमारा नेक लाइन है और मैंने बॉलिंजर बैंड के बारे में बता ही दिया था। ये कौन सा है? अपर बैंड। यहाँ पे अपर बैंड और मिड बैंड का ज़्यादा कोई काम नहीं है, हमें सिर्फ और सिर्फ लोअर बैंड पे फोकस करना है। और जब नेक लाइन को ब्रेक कर रहा है तो हमें एट द सेम टाइम क्या होना चाहिए, लोअर बैंड को भी ब्रेक करना चाहिए। और यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका लोअर बैंड को भी ब्रेक करके प्राइस नीचे आया और निगेटिव वॉल्यूम भी अच्छा खासा है। मतलब यहीं पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और ये जो आपका m pattern बना है ये आपका स्ट्रॉन्ग वाला m pattern बना है। तो अगर आपका यहाँ पे m pattern का फॉर्मेशन हो रहा और उससे पहले वाला रेड कैंडल या फिर उसके बाद वाला रेड कैंडल या फिर वही रेड कैंडल इसके लोअर बैंड को ब्रेक करता है तो समझ जाए ये आपका स्ट्रॉन्ग m pattern है। फिर आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाओ, यहाँ पे ट्रैप होने के चांसेस कम दिखेंगे और इसके बाद प्राइस आपका गिरेगा। और देख सकते हैं दोनों केस में प्राइस आपका गिरा भी है। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका एलटीआई का क्या है, डेली चार्ट है। अब यहाँ पे भी हमें क्या आइडेंटिफाई करना, सेम m pattern आइडेंटिफाई करना, ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं है। आप सिंपल तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आपके सामने m pattern दिख रहा है, अब मैक्सिमम लोग यहाँ पे आइडेंटिफाई कर पा रहे होंगे। सिर्फ आपको दो टॉप आइडेंटिफाई करना है। जिनको डिफिकल्ट हो रहा है मैं आपको टॉप बता देता हूँ। पहला टॉप इसके आसपास, दूसरा टॉप यहाँ पे। अब तो मैक्सिमम लोग आसानी से ड्रॉ कर पा रहे होंगे। और यही चीज़ आपको सीखना है कि आपको नेक्स्ट आई से m pattern आइडेंटिफाई करना है। ये आप आइडेंटिफाई कर लिए तो मैक्सिमम काम सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट काम यहीं पे हो गया। बाकी आपको जो मैंने वीडियो में बताया उसी को फॉलो करना है। तो देखिए यहाँ पे आपका m pattern का फॉर्मेशन हो गया है। अब हमारा नेक लाइन क्या है, ये हमारा नेक लाइन है और देखिए प्राइस नेक लाइन को ब्रेक किया है। लेकिन हमें क्या चाहिए था, जो कैंडल नेक लाइन को ब्रेक किया वो कैंडल, उससे एक पहले वाला कैंडल या फिर उसके एक बाद वाला कैंडल क्या होना चाहिए, ये जो लोअर बैंड है बॉलिंजर बैंड का, इसको भी ब्रेक करना चाहिए। तो बॉलिंजर बैंड का लोअर बैंड ब्रेक हुआ है, यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ है। और क्या निगेटिव वॉल्यूम ज़्यादा है? निगेटिव वॉल्यूम बिल्कुल भी नहीं है। मतलब ये जो m pattern बना है, ये क्या m pattern बना है, ये वीक m pattern बना, यानी यहाँ पे कमजोर m pattern है। और इसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, इसके बेसिस पे हम ट्रेड नहीं लेंगे। अगर आप यहाँ पे ट्रेड लेते हो तो क्या हो जाओगे, आप यहाँ पे ट्रैप में फंस जाओगे और अल्टीमेटली यहाँ पे आपको लॉस उठाना पड़ेगा। इसलिए इस m pattern के बेसिस पे हमें ट्रेड नहीं लेना है। और इसी तरीके से हम कमजोर m pattern को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कैसे, एक बार और समझ लीजिए। तो यहाँ पे वही चीज़ फोकस करना, लोअर बैंड पे फोकस करना है। देख सकते हैं लोअर बैंड अगर ब्रेक नहीं करता है मतलब वो क्या है कि आपका कमजोर m pattern है। यहाँ पे हम एक और एग्जांपल के थ्रू इसको समझते हैं। अब देखिए आईसीआईसीआई बैंक के डेली चार्ट पे सारा एग्जांपल हमारा डेली चार्ट वाला ही रहता है। यहाँ पे भी आपको क्या आइडेंटिफाई करना, m pattern आइडेंटिफाई करना, उससे पहले डबल टॉप आइडेंटिफाई करना, पहला टॉप यहाँ पे, दूसरा टॉप यहाँ पे, यानी ये आपका m pattern का फॉर्मेशन किया है। ये बना आपका नेक लाइन, ये आपका लोअर बैंड। नेक लाइन को प्राइस ब्रेक करके नीचे गया है लेकिन लोअर बैंड को ब्रेक नहीं किया और यहाँ पे निगेटिव वॉल्यूम भी नहीं दिख रहा। मतलब ये जो m pattern बना है ये क्या बना है, ये आपको ट्रैप करने के लिए बना है। देखिए जो भी पैटर्न या जो भी स्ट्रेटजी है सबके बेसिस पे आपके लिए ट्रैप बिछाया जाता, जाल बिछाया जाता और हम आगे कोशिश करेंगे कि जो भी पैटर्न है उन सब के बेसिस पे जो जाल बिछाया जाता, जो ट्रैप बिछाया जाता, उस ट्रैप से कैसे बच सकते हैं उसके ऊपर हम वीडियो बनाएं, उसको हम कवर करें। तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि जो हम सोचें वो सही है या नहीं है। अगर अच्छा कमेंट रहा तो हम आगे जो भी स्ट्रेटजी है या जो भी ट्रेडिंग पैटर्न है उन सबसे आप ट्रैप से कैसे बच सकते हैं वो हम कवर करेंगे। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि कैसे आप आसानी से वीक m pattern को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और यहाँ पे आप ट्रैप होने से बच सकते हैं, यानी अल्टीमेटली जो आपको लॉस हो सकता था उस लॉस से आप यहाँ पे बच सकते हैं। और एक और चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जब भी m pattern या फिर इसी से मिलता जुलता डब्ल्यू पैटर्न भी बनता है, यहाँ पे आपको अर्ली प्ले नहीं करना है, आपको ब्रेकआउट का वेट करना है। कई बार क्या होता है जैसे ही नेक लाइन के करीब आता है वहाँ पे लोग टूट पड़ते हैं। आपको टूटना नहीं, आपको इंतजार करना है। और आप चाहो तो कंफर्मेशन के लिए जो मैंने बताया बॉलिंजर बैंड का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। इस तरीके से आप यहाँ पे काफ़ी हद तक फॉल्स मूव को फिल्टर करके अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हो। तो उम्मीद करते हैं जो कॉन्सेप्ट हम बताना चाह रहे थे वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, वहाँ पे आपका प्रॉपर आंसर किया जाएगा। So that's all friends, channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो आगे भी अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।